Lakshmi Narayan योग। लक्ष्मी नारायण योग यानी बुध और शुक्र दोनों का जब मिलाप होता है तब लक्ष्मी नारायण योग आपके कुंडली में बनता है। आप 100 कुंडली में से अगर आप देखेंगे तो 98% लोगों के कुंडली में लक्ष्मी नारायण योग होगा, because क्योंकि वो सूर्य के साथ चलते हैं। सूर्य के साथ बुध और शुक्र का रहना यानी कि काफ़ी कुंडली में इन दोनों का कॉम्बिनेशन आप देख लेंगे। उसके बावजूद भी काफ़ी लोगों के मेरे पास क्वेश्चंस आते हैं कि मैम मेरे कुंडली में शुक्र और बुध का युति है, लक्ष्मी नारायण जी की युति है, उसके बावजूद भी मेरे पास इतने धन संपदा या धन के आगमन नहीं है। अगर आप कुंडली जानते हैं तो मैं बताऊंगी कि अगर 6, 8, 12 में अगर आपके लक्ष्मी नारायण योग बन रहा है यानी कि बुध शुक्र की युति बन रही है, तो मैं समझ सकती हूँ कि सडन गेन या लोन के कारण या फिर हॉस्पिटल के खर्चे आपके पैसे आते भले होंगे पर इन तीन चीज़ में चले जाते होंगे। पर अगर आपको कुंडली नहीं देखते हैं तो मैं आपके घर के वास्तु के हिसाब से बताती हूँ कि बुध और शुक्र को किस तरह से आप ठीक करेंगे कि तो फिर आपके लक्ष्मी नारायण योग का फ़ायदा आप ले सकें। आपके घर का जो उत्तर की दिशा है, जो नॉर्थ एरिया है, वहाँ पे हो कुबेर जी का स्थान होता है, तो वहाँ पे हो सके तो हैवी सामान कभी ना रखें और ना ही उस एरिया में आप ब्लैक कलर के कोई चीज़ रखें। वहाँ पे हो सके तो लाइट कोई चीज़ रखें, फ्लावर्स रखें, ब्लू कलर्स रखें या फिर सिर्फ पानी रखें। अगर आप पानी वहाँ नहीं रख सकते तो वहाँ पे ब्लू कलर के कोई पोस्टर्स रखिए। और शुक्र के देवता जो अधिपति हमारे शुक्राचार्य हैं वो आपके साउथ वेस्ट डायरेक्शन में विराजमान रहते हैं, यानी कि आपके घर के नैऋत्य कॉर्नर में। उस एरिया में हो सके तो जितना ज़्यादा हैवी सामान रखिए। अगर आप हैवी सामान वहाँ नहीं रख सकते हैं तो एटलीस्ट वहाँ पे आप पानी बिल्कुल ना रखें। तो काफ़ी लोगों का मेरे पास क्वेश्चन आएगा कि मैम वहाँ पे तो हमारा वॉशरूम ऑलरेडी बना हुआ है या फिर ओवर अंडरग्राउंड टैंकी है, तो वो तो मैंने आपका वीडियो मैंने आपको बना के दिया है कि ऐसा योग होता है तो लेडीज़ के पैर में बहुत ज़्यादा सीवियर प्रॉब्लम होने का संभावना रहता है। तो उसके लिए तो आप मेरे, मैं उसका लिंक दे दूंगी मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वो आप देख लीजिएगा। पर जो आज का टॉपिक है कि बुध और शुक्र की युति लक्ष्मी नारायण, उसके लिए जब हम नैऋत्य कॉर्नर को आप बलवान करते हैं चाहते हैं तो उसमें वहाँ पे हैवी सामान रखिए। अगर नहीं रख सकते तो उस एरिया को अर्धन कलर यानी अर्थ कलर से आप उसको कवर करिए। अर्थ कलर यानी कि ब्राउन जो आपके मिट्टी के कलर्स होते हैं उस तरह की चीज़ें वहाँ पे रखिए, जिसके कारण वहाँ पे आपका वो एरिया मजबूत होगा। और उसके बावजूद एक और चीज़ मैं अगर बोलती हूँ कि उस एरिया में हो सके तो जितना ज़्यादा परफ्यूम से आप रखेंगे तो भी शुक्र का आगमन वहाँ पे रहेगा। तो आपके घर के बुध और शुक्र अगर बल, बलवान रहते हैं और आपके कुंडली में लक्ष्मी नारायण योग की भी स्थापना है और वो 6, 8, 12 में नहीं बैठे हैं तो आपको इसका फायदा मिल सकता है। उम्मीद करती हूँ कि आपको आज का टॉपिक क्लियर हुआ होगा। कोई भी कंफ्यूजन हो you give me any time message. और अगर आपको कोई और टॉपिक पे जानकारी चाहिए तो बस आप मुझे टेक्स्ट करिए, वही टॉपिक लेके फिर मैं कल आती हूँ। तब तक के लिए हरिओम।